और गुना में किसान दमपत्ती के साथ पुलिस द्वारा मारपीच के मामले को लेकर प्रदेश में सियासत शुरू हो गई है कॉंग्रेस नेता फूल सिंग बरईया ने प्रदेश सरकार पर निशाना साधते हुए सरकार गरीब और असहाय लोगों को दबाने की कोशिश कर रही है लेकिन ये बरदाश्ट नहीं किया जाएगा इन्ही कुछ मुद्धों पर कॉंग्रेस नेता फूल सिंग बरईया से खास बात चीत की हमारे संबादाता आकाश सेन ने गुना में स्रडूल कास्त दंपत्ती के साथ हुई मारपीट की गटना को लेकर सरकारना एक्शन जरूर लिया है लेकिन अब इसको लेकर जो है सियासत भी मद्यप्रदेश में देखी जा रही है मद्यप्रदेश में जो कमजोर बरगों पर अत्याचार हो रहे है वो अत्याचार कोई अपने आप नहीं हो रहे वो भारती जनता पार्टी सरकार का एलेक्शन एजेंडा है ये पॉलिटिकल एजेंडा है कि जितना जादा गरीबों के साथ अत्याचार करेंगे उतने जादा उनके साथ कुछ सक्तिसाली लोग जुड़ेंगे ये उनका एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है उसी प्रोजेक्ट के तहत नोने गरीब आदमी को जो कल खेती कर रहा था और वो अपने खेतों में अपने दो जून की रोटी कमाने के लिए फसल पैदा करने के लिए उसने वोई हुई थी तो पुलिस वाले लोग गए और पुलिस वालों ने उन गरीबों को कमजोरों को इतना बुरी तरह के से मारा है एक पुलिस वाले का तो मैं वीडियो में देखा कि इतना बुरी तरह से लात मार रहा है कि उस महिला को और उस गरीब राजकुमार को जो लात मारी है पुलिस वाले ने तो मैं डीजी से खुद पूछना चाहता हूँ क्या मुझे बताएंगे कि इस प्रकार से पुलिस के लोग तुम्हारे घर की महिलाओं को अगर लात मारते तो क्या तुम इसी प्रकार से देखते रहते ये तुम्हारा जो नाट की रूप है इसको बंद करो और ये कोई नयाय नहीं होता है कि एस पी कलेक्टर हटा दिये ये कोई उनको सजा नहीं है कोई दंड नहीं है आप उस गरीब को जो जिंदगी मौत से जूज रहा है उसके घर जाए क्या नुक्सान उसका आपने किस हाधार पर किया है उसका फैसला कीजिए और सिरफ यहीं नहीं उसको जमीन का भी निप् कहूंगा कि अगर सरकारी जमीन आपके पास पड़ी है और गरीब भूंको मर रहा है तो सरकारी जमीन गरीबों को दे दिनी चाहिए लेकिन ऐसा नहीं है वो सरकारी जमीन उस गरीब के पास नहीं थी उसने उस जमीन को किराए से लिया है सिरफ फसल करने के लिए सरकारी जम जैसा उन्होंने अत्याचार किया है और उसका जल्दी से जल्दी उस गरीब को न्याय देने की प्रक्रिया जल्दी से जल्दी सरकार सुरू करें नहीं तो हम लोग जो है कल जो है जा रहे हुआ उसी गटना इस्तल पर जा रहे हैं कि इन्होंने किस प्रकार से उस गरीब के सा सब्सक्राइब करने की तैयारी कि अब लोग बैसे तो मैं आज ही जाने की सुबह तैयारी कर चुका था लेकिन मुझे खावर आई कि कल कॉंग्रेस पार्टी का पूरा प्रतिनीनी मंडल जाएगा तो उस प्रतिनीनी मंडल में हम लोग सब जाएंगे और वहां स्पॉर्ट पर देख करके कि अत्याचार किस्परकार का हुआ है इसके पीछे भारती जनता पार्टी गहराई से कहां तक है तब हम आंदोलन का फैंसला करेंगे और वो आंदोलन न्याय मिलने तक ही नहीं बले कि अत्याचारी सरकार को उखाड फैकने तक का आंदोलन हमारा जारी रहे तो ये फूल सिंग बरहिया जी है कॉंग्रेस के पूर रासा और प्रत्याशी भी रह चुके है और साफ तोर पर कह रहे हैं कि अब गुना में कॉंग्रेस वहाँ पीडित पक्ष की घर पहुचेगी उनका हाल चाल जाने की और उसके बाद वहाँ से ही जो है बद्दिप्रतिश सरकार के खिलाफ आंदोलन का आगास किया जाएगा कैमरा परसर नारायन के साथ आगास सेन 1924 पोपाल